Hi students, how are you? कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। ONLY UPSC पर मैं अमरीश शुक्ला आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि हम पिछले वीडियोस में आपको बताते रहे हैं कि किस प्रकार हम एक Website बना रहे हैं जिस पर आपको सारे क्लास इकट्ठे मिल जाएंगे, साथ ही वहां पर अन्य परीक्षाओं से संबंधित भी क्लास हम शुरू करने वाले हैं, उसके नोट्स आपको देंगे, करंट अफेयर्स और पीडीएफ फॉर्म में भी आपको नोट्स वहां पर जो है मिलेंगे। हमारी Website डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक पड़ा हुआ है, जाकर के आप खोलिए। Website का नाम है W W only U P S C dot in. वहाँ पर आप जाइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए और Website को विजिट करते रहिए, क्योंकि वहाँ पर हम लगातार डेली बेसिस पर करंट अफेयर्स देंगे और उससे संबंधित सवाल भी देंगे। क्लास में जो आपको पढ़ाया जा रहा है इसके नोट्स, साथ ही जो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं उनका पीडीएफ भी आपको वहाँ पर मिलेगा। और comment बॉक्स में आप अब और Website पर क्या हमसे चाहते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ज़्यादा ज़रूरी लगती है, जिनको आपको मिलना चाहिए, सजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपका सजेशन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये जब ये जो कुछ भी किया जा रहा है आपके लिए किया जा रहा है। अगर आप कुछ और चाहते हैं तो उसको भी हम ऐड करेंगे। अपनी सलाह के लिए आप comment बॉक्स में बताइए कि और आप क्या चाहते हैं। आइए अब क्लास शुरू करते हैं। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि किस प्रकार जो मगध साम्राज्य था उसमें अजातशत्रु ने अपने पिता की हत्या की, उदयन ने फिर उनकी हत्या की और फिर नागदशक की हत्या करने के बाद में शिशुनाग वंश की स्थापना शिशुनाग ने की। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। इस क्लास में हम पढ़ेंगे उससे आगे। तो आइए शुरू करते हैं। असल में शिशुनाग वंश शिशुनाग वंश की स्थापना, शिशुनाग जो था वो मगध साम्राज्य में मंत्री था। जो नागदशक था राजा, उसका वो मंत्री था। और जब उसने देखा कि वो बहुत ही कमजोर राजा है, वो प्रशासन को नहीं चला पा रहा है, तो उस मौके का फायदा उठा करके शिशुनाग ने उनकी हत्या कर दी और हत्या करने के बाद में शिशुनाग वंश की स्थापना किया। तो शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन है? कई बार इससे सीधे सीधे सवाल पूछ लिए गए, तो आप इसको नोट कर लेंगे। शिशुनाग वंश, इसके संस्थापक शिशुनाग खुद हैं।
इनका कालखंड बहुत छोटा रहा है, इसलिए इनसे संबंधित बहुत कम जानकारी इतिहास में है। तो शिशुनाग जो है इसके संस्थापक रहे हैं। दूसरी चीज ये है, इन्होंने राजधानी को बदल दिया। आपने देखा था कि शुरुआत में जो मगध साम्राज्य था उसकी राजधानी क्या थी? राजगृह थी। और जब अजातशत्रु की हत्या करने के बाद में उसका पुत्र उदयन राजा बनता है तो राजधानी को बदल करके पाटलिपुत्र कर देता है, जो कि वर्तमान में पटना है। तो उसने राजधानी बदल करके पाटलिपुत्र किया था। और जब शिशुनाग वंश की स्थापना होती है तो ये फिर से राजधानी बदलता है और वैशाली को अपनी राजधानी बनाता है, वैशाली को अपनी राजधानी बनाता है। तो ये आप देखिए कि शुरुआत में राजगृह थी, फिर पाटलिपुत्र बनी और फिर शिशुनाग वंश में वैशाली राजधानी बन जाती है। इससे संबंधित कई बार सवाल आए हैं और जिसे विकल्प में आपको दे दिया जाता है कि मगध साम्राज्य की निम्न में से कौन सी राजधानी नहीं थी, तो ये तीन आपको दे देंगे और एक चौथा विकल्प कोई और दे देंगे। तो ऐसे सवाल कई बार परीक्षाओं में आ गए हैं, इसलिए आप ध्यान रखेंगे। पहली राजधानी राजगृह थी, दूसरी पाटलिपुत्र थी और तीसरी वैशाली थी। बाद में जब मौर्य साम्राज्य की स्थापना होती है तो राजधानी फिर अशोक के टाइम में पाटलिपुत्र बन जाती है, वो आप आगे क्लासेस में पढ़ेंगे। और यहाँ आप देखेंगे कि शिशुनाग वंश की स्थापना शिशुनाग ने की और राजधानी को बदल करके वैशाली कर दिया। <clears throat> इस वंश का जो अंतिम शासक था वो नंदी वर्मन था। नंदी वर्धन, नंदीवर्धन इस वंश का अंतिम शासक था। नंदीवर्धन इस वंश का अंतिम शासक था। इस वंश का अंतिम शासक कौन था? नंदीवर्मन था। इसके बाद में नंदीवर्मन की हत्या की जाती है और फिर नंद वंश की स्थापना होती है, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और इतिहास में बहुत ज़्यादा इसका जिक्र भी होता है। नंद वंश को ही समाप्त करके चंद्रगुप्त मौर्य ने, जिनकी सहायता विष्णुगुप्त या चाणक्य ने की थी, उन्होंने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। और एक जो भारत का एक जो रूप, जब आप इतिहास को सोचते हैं, जो आपके दिमाग में बनता है, वो रूप जो है वो चंद्रगुप्त ने ही बनाया था। तो वो आगे आप क्लासेस में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आपने देखा कि नंदी नंदीवर्धन जो है वो अंतिम शासक है और इसकी हत्या करने के बाद में नंद वंश की स्थापना होती है। तो आइए देखते हैं कि नंद वंश के संस्थापक कौन हैं और इससे संबंधित महत्वपूर्ण बातें क्या-क्या हैं। नंद वंश, हम चूंकि परीक्षाओं को ध्यान में रख करके पढ़ाई कर रहे हैं, क्योंकि हमको कोई research नहीं करना है इतिहास में। ये research जो इतिहासकार हैं ये उनके लिए क्लास नहीं है, ये क्लास उन लोगों के लिए है जो किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। तो परीक्षाओं में जिस, जिस सेक्शन से ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, जो सेक्शन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उस सेक्शन पर उतना ज़्यादा फोकस करने की कोशिश हम कर रहे हैं। क्योंकि इतिहास अगर आप पढ़-, पढ़ने बैठ जाइएगा तो बहुत लंबा है और बहुत तरीके से इतिहास लिखा गया है। इतिहास जब लिखा जाता है तो उसमें जो लेखक है वो चूंकि लेखक एक व्यक्ति है और वो किसी न किसी चीज़ से बायस्ड होता है, तो उसकी अपनी अपनी अलग-अलग विचारधारा होती है। तो इतिहास कई तरीके से लिखा गया है और कई अलग-अलग इतिहासकारों ने लिखा है। लेकिन महत्वपूर्ण ये है कि आपका जो सिलेबस है, जिस परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं, उसमें कहाँ से सवाल पूछे जा रहे हैं, किस प्रकार के सवाल पूछे जा रहे हैं, कौन सा सेक्शन ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उसको फोकस करने की ज़रूरत है। तो कई बार आप लोग comment में शिकायत करते रहते हैं कि इस सेक्शन को आपने कम फोकस किया है, तो उसकी वजह ये है क्योंकि जहाँ से सवाल कम आते हैं हम उस सेक्शन पर कम फोकस करते हैं और जहाँ से सवाल ज़्यादा आते हैं उस सेक्शन को ज़्यादा फोकस करते हैं। वजह साफ है कि परीक्षा को पास करना है, इतिहासकार नहीं बनना है। जिसको इतिहासकार बनना है वो तो research करेगा ही, बहुत सारी किताबें पढ़ेगा, किसी, अ, प्रोफेसर के अंडर में पीएचडी करेगा, तो उसका अपना अलग है। लेकिन यहाँ पर जब जीएस आप पढ़ रहे हैं, सामान्य अध्ययन पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर आपको उन सेक्शन को ज़्यादा फोकस करना है जिससे सवाल ज़्यादा आते हैं। तो नंद वंश हम देखते हैं। नंद वंश का संस्थापक कौन है? महापद्मानंद। संस्थापक कौन है इसका? महापद्मानंद। इसके संस्थापक हैं महापद्मानंद। कई जगह पर इतिहास में इस बात का जिक्र है कि जो नंद वंश है ये बेसिकली शूद्र थे, ये शूद्र थे। हालांकि बहुत कम जगहों पर ये लिखा है, लेकिन अगर लिखा है किसी इतिहासकार ने तो कुछ तथ्य जरूर रहे होंगे, कुछ सच्चाई जरूर रही होगी। तो जो बातें कही जाती हैं वर्तमान परिदृश्य में, कंटेम्प्रेरी जब आप इश्यूज को देखते हैं कि 5000 साल से 10,000 सालों से जो है, जो ऊपर की अगड़ी की अगड़ी जातियां हैं, जैसे कि ब्राह्मण और क्षत्रिय हैं, इन्होंने पूरी सभ्यता पर अपना राज किया है। तो ऐसे जब विचार आते हैं कि जो इतने बड़े-बड़े साम्राज्य को चलाने वाले जो है शूद्र थे, तो ये उस चीज़ को चुनौती देते हैं। और इतिहास को लिखते समय अगर किसी भी प्रकार से बायस्ड रहा गया है तो आने वाली पीढ़ी को सही जानकारी नहीं मिल पाती है। इसीलिए बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हिडन हो जाती हैं, छुप जाती हैं और किसी एक चीज़ को इतिहास में सही मानकर चला भी नहीं जा सकता है। तो उनका इतिहासकारों का अपना अलग-अलग इस पर मत है, उस बहस में हमको नहीं पढ़ना है। आइए देखते हैं नंदवंश। नंदवंश के संस्थापक महापद्मानंद हैं। महापद्मानंद एक मजबूत शासक था और इसने अपने राज्य का विस्तार भी किया। इसने कई उपाधियां धारण की और वो उपाधियां धारण करने का वजह ये था क्योंकि उसने एक बड़ा साम्राज्य अपने दम पर खड़ा किया। तो उसने कई उपाधियां धारण की। उन उपाधियों को आप देख लीजिए कि उन उपाधियों का नाम क्या है। उन उपाधियों में पहला है एक राट, एक राट, एक राट की उपाधि उसने जो है धारण की। दूसरा है उपाधि एक छत्र का, एक छत्र की उपाधि भी धारण की। वर्तमान में आप देखते होंगे कि बहुत बड़े-बड़े पुरस्कार दिए जाते हैं जो समाज में या जो है प्रशासन में बड़ा काम करता है उसको बड़े-बड़े पुरस्कार दिए जाते हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि भारत में जो बहुत अच्छा काम देश के लिए किया उसको भारत रत्न दिया जाता है, पद्म विभूषण दिया जाता है, पद्म भूषण दिया जाता है। ये पुरस्कार जो हैं वो किसी व्यक्ति को रिकग्नाइज करते हैं कि इस व्यक्ति ने पर्टिकुलर क्षेत्र में कोई काम किया है जिससे पूरे व्यवस्था को फायदा हुआ है, तो ऐसे व्यक्तियों को सम्मानित किया जाता है। और उस सम्मान के दो फायदे होते हैं। पहला तो उस व्यक्ति के कार्य का प्रतिफल उसको मिलता है किसी दूसरे रूप में। दूसरा ये है कि उस, उस पुरस्कार, उस सम्मान को देख करके जो और व्यक्ति हैं वो अनुकरण करते हैं उसका और समाज में एक सकारात्मक योगदान देने की भूमिका अदा करते हैं। तो पुरस्कार के ये मायने होते हैं। लेकिन जब पुराने समय में जब वहाँ पर कोई पुरस्कार की अवधारणा नहीं थी तो जो राजा होते थे वो अपने जो, जो उन्होंने काम किए होते थे, जैसे बड़े-बड़े काम, किसी राज्य को जीत लिया, कोई बड़ा काम कर दिया, तो उसके आधार पर किसी पर्टिकुलर नाम से जो है अपने आप को नवाजते थे या उनके मंत्री उनको नवाजते थे कि चूंकि इन्होंने बहुत बड़ा काम किया है, ये जीत लिया, वो जीत लिया, इसके आधार पर वो उपाधियां धारण करते थे। जैसे कि आप पढ़ेंगे आगे कि चंद्रगुप्त ने जो है विक्रमादित्य की उपाधि धारण की, या अकबर के टाइम में आप पढ़ेंगे कि उन्होंने कई उपाधि धारण की। तो ये सब जो है एक पुरस्कार सम्मान के भांति होता है कि इन्होंने जो बहुत बड़ा काम किया है उसका रिकग्निशन इनको मिला है। आगे देखते हैं कि जो धननंद है, धननंद ये अंतिम शासक है नंदवंश के।
ये अंतिम शासक हैं नंदवंश के। धननंद जो है ये अंतिम शासक हैं नंदवंश के। आपने वो कहानी खूब सुनी होगी जिसमें आपने ये जाना कि चाणक्य जो है धननंद के पास जाते हैं। चूंकि धननंद जो है ये सिकंदर का समकालीन है, सिकंदर का समकालीन है ये। सिकंदर जिस समय था उस समय भारत में मगध पर धननंद का राज था। तो आपने ये कहानियां खूब सुना होगा कि चंद्रगुप्त जो कि तक्षशिला यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, वो जब उनको लगता है कि सिकंदर अब देश पर हमला करेगा तो वो धननंद के पास जाते हैं। चूंकि धननंद राजा है, सबसे बड़े साम्राज्य का राजा है, वो उसके पास जाते हैं कि अपने इस देश को बचाने के लिए आप कुछ कीजिए। तो धननंद क्या करता है, बेइज्जती करके चंद्रगुप्त को भेज देता है कि जाओ तुम अपना पढ़ाने का काम करो, ज्ञान बांटो, हमको राजनीति मत सिखाओ, देश की रक्षा कैसे करनी है ये मत सिखाओ। बेइज्जती करके वो चंद्रगुप्त मौर्य को अपने दरबार से भेज देता है। ये कहानी आपने खूब सुनी होगी। इसमें बहुत हद तक सच्चाई है, ये बहुत हद तक इसमें सच्चाई है। हालांकि इसमें नाटकीय रूप से इस कहानी को गढ़ा गया है, लेकिन इसमें सच्चाई भी काफ़ी है कि उस वक्त सिकंदर का हमला हुआ था देश पर और नंद वंश का शासक धननंद था और चाणक्य भी उस वक्त थे। तो इस कहानी को बिल्कुल झुठलाया नहीं जा सकता है, इसमें सच्चाई है। अब कितनी है इस पर आप अलग बहस कर सकते हैं, इतिहासकारों के अपने अलग-अलग मत हैं। तो धननंद अंतिम शासक हैं और इस धननंद की हत्या करके चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश की स्थापना करते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? विष्णुगुप्त चाणक्य, या जिस या जिन्हें आप कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में भी आपने ये सुना होगा कि किस प्रकार उसको कौटिल्य तैयार करते हैं युद्ध के लिए। नौवीं सदी में जो मुद्रा राक्षस लिखी गई उसमें इस बात का वर्णन है कि किस प्रकार चंद्रगुप्त कौटिल्य के राजनीतिक चालों को सीख करके, उसका प्रयोग करके चंद्रगुप्त ने नंद वंश को समाप्त किया और मौर्य वंश की स्थापना की तथा एक बहुत बड़े साम्राज्य की स्थापना की जो कि मौर्य वंश कहलाया, मौर्य साम्राज्य कहलाया। इस चीज का वर्णन जो है मुद्रा राक्षस में आपको मिलेगा। यहाँ पर आपने देखा कि नंद वंश का संस्थापक कौन था? महापद्मानंद था। उसने एक राट और एक छत्र की जो है उपाधि धारण की।
उसके बाद में धननंद जो है अंतिम शासक था। महापद्मानंद ने ये जो उपाधि धारण की ये इसलिए की थी क्योंकि कलिंग को इसने जीता था, साथ ही कौशल को भी इसने जीता था। कलिंग और कौशल इसने जीता था, इसलिए इन्होंने ये उपाधि धारण की थी। अंतिम शासक आपने देख लिया कि धननंद था और यहाँ पर चाणक्य की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य इसकी हत्या करते हैं और उसके बाद में मौर्य वंश की स्थापना करते हैं। मौर्य वंश की स्थापना करते हैं। तो नंद वंश के बाद में मौर्य वंश की स्थापना करते हैं। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। UPSC के कुछ फेवरेट टॉपिक होते हैं अलग-अलग विषयों में। इतिहास के विषय में जो प्राचीन इतिहास का सेक्शन है उसमें जो UPSC का जो फेवरेट टॉपिक है, जहां से वो बहुत ज़्यादा सवाल पूछती है, उसमें हड़प्पा सभ्यता है, उसमें मौर्य वंश बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप देखेंगे कि आगे जब मौर्य वंश आप पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पर जब आप अशोक को पढ़ेंगे तो अशोक के जो बहुत सारे नियम हैं उसको वर्तमान में नीतियाँ बनाते समय बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। वो एक बड़ी सीख के रूप में, एक नज़ीर के रूप में हमारे इतिहास में दर्ज है। तो इसीलिए UPSC उस सेक्शन को ज़्यादा फोकस करती है जो वर्तमान परिदृश्य के लिए के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। तो मौर्य वंश भी जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए मौर्य वंश को हम एक अलग क्लास में समझेंगे, उसमें दो सेक्शन में समझेंगे उसको। शुरुआत में हम मौर्य वंश का परिचय पढ़ेंगे, उसके बाद में उसमें उनका जो है राजनीतिक क्रम किस विकास का क्रम किस प्रकार है, और अशोक को अलग से पढ़ेंगे, क्योंकि अशोक बहुत महत्वपूर्ण है। अशोक की जो नीतियां हैं वो वर्तमान में आप देखते होंगे कि हमारे भारत सरकार का जो चिन्ह है अशोक स्तंभ, वो भी अशोक से रिलेटेड है। और बहुत सारी ऐसी नीतियां जो वर्तमान में आपको दिखाई देंगी, जो सरकारी नीतियां हैं वो किस प्रकार अशोक से रिलेटेड हैं, वो सब आप आगे क्लासेस में पढ़ेंगे। इसलिए मौर्य वंश बहुत महत्वपूर्ण है। और इस क्लास में बस इतना ही। क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और comment बॉक्स में बताइए कि क्लास आपको कैसी लगी। धन्यवाद।